टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, तमाम branded computers, Dell, HP, IBM और लैपटॉप्स के अलावा एसेसरीज वाजबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉरपोरेट ऑफिस के लिए बल्क क्वांटिटी में सप्लाई किया जाता है और माहिर टेक्नीशियन की निगरानी में रिपेयर की सहूलत। घर, दुकान, सोसाइटी सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हैं तो इंस्टॉल करवाइए सीसीटीवी कैमरास एचडी क्लियरिटी के साथ। गुज़िश्ता 12 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम सैयद राशिद अली माजिद।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का खबरनामा। तेलंगाना गवर्नमेंट की जानिब से मस्जिदों के IMAM AUR MOUZAM को चार महीने से इनकी तनख्वाह नहीं दी जा रही थी। इस पर सैयद सलीम ने वक्फ बोर्ड चेयरमैन मोहम्मद सलीम को बार बार फोन करके ये सवाल किया कि इनकी तनख्वाह क्यों नहीं दी जा रही है। चार दिन के बाद मोहम्मद सलीम खुद फोन करके सैयद सलीम को ये बताया कि बजट नहीं था, अब केसीआर साहब की हुकूमत है, बजट नहीं है तो कुछ नहीं तो नहीं, बेचारे मौजन और इमाम की तनख्वाह रोक दी गई है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
कि चार महीने से तेलंगाना वक्फ बोर्ड के ऊपर IMAM AUR MOUZAM को, मौज़न हजरात को जो पाँच हज़ार रुपये माहाना तनख्वाह मिलती है मौज़न और इमाम की, और उसके लिए मैं आया हूँ और इमाम मौज़न के तनख्वाहों के लिए मैं आया हूँ। और मेरी तकरीबन दो चार दिन से मैं मुसलसिल चेयरमैन तेलंगाना वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम साहब को मैं तवज्जो दिला रहा था, बात कर रहा था उनसे। आज शाम में आठ बजे सलीम साहब का मुझे फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि मसला हल हो गया है कोविड की तरफ से और गवर्नमेंट के पास बजट शॉर्टेज की वजह से जो है लेट हो गया पेमेंट। गवर्नमेंट के पास बजट शॉर्टेज है टैक्स वगैरह के, वो रजिस्ट्रेशन वगैरह भी बंद था। अब सत्ताईस करोड़ रुपए IMAM AUR MOUZAM के सैंक्शन हो गए हैं, जिसमें से पाँच करोड़ रुपए इंशाल्लाह मंडे के दिन रिलीज़ कर देंगे और जनवरी तक IMAM AUR MOUZAM के, वालेकुम सलाम नसरुल्लाह फारूकी साहब, खैरियत से हूँ मैं, IMAM AUR MOUZAM के जो है तनख्वाहें अशाशिये जो है रिलीज़ कर दिए जाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर मोहम्मद सलीम साहब, चेयरमैन वक्फ बोर्ड, के आपने ख़ास तौर से मुझे अभी फ़ोन करके एक खुशखबरी सुनाई, क्योंकि इमाम और मौज़न जो है बहुत ज़्यादा परेशान थे। मैं मुसलसिल फ़ोन कर रहा था और ये सोच रहा था कि पीर के दिन मैं इमाम और मुअज़्ज़िज़ीन को लेकर वक्फ बोर्ड के ऊपर धरना दूँ। सुल्तानाबाद मैं खैरियत से हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सलीम साहब ने फ़ोन करके इत्तला दी है। तमाम मौज़न हजरात और इमाम हजरात से आ, मैं इल्तमास करता हूँ कि वो जाके चेयरमैन मोहम्मद सलीम साहब से मुलाकात कर लें। पीर या मंगल के दिन आप लोगों के अकाउंट में वो आपके फर्स्ट सैलरी फोर मंथ की है, जिसमें से वन मंथ की आएगी। फिर थोड़े से दिन के बाद वन वन वीक के बाद सेकंड आपको जो है सैलरी आएगी और फिर जनवरी के अंदर आपको जो ड्यूज़ हैं वो दे देने का वादा किए हैं, सैंक्शन आ गया है, ठीक है। और इसीलिए मैं जनाब चेयरमैन मोहम्मद सलीम साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जज़ाकल्लाह खैर, आपने मुझे फ़ोन करके इत्तला दी। दूसरी चीज़ कि जब अगर वक्फ बोर्ड के अंदर कोई मसाइल होते हैं, हम बराबर आवाज़ उठाते हैं, मुखालिफत करते हैं, एहतजाज करते हैं, बोलते हैं, हम बराबर बोलते हैं। सलीम साहब को भी हमने कहा, हमने मुखालिफत की सेक्रेटरीट की मसाजिद के वक्त बहुत सख्त अल्फाज में सलीम साहब के बारे में मैंने भी कहा। लेकिन जब अच्छा काम करते हैं, एक्टिव वर्क करते हैं, तो अप्रिशिएट करना भी अपना काम है। और सबसे बड़ी चीज़ जो हालिया दिनों में वक्फ बोर्ड के अंदर हुई, वो एक वक्फ ज़मीन सालार औलिया 200 एकड़ ज़मीन है, बहुत कीमती ज़मीन है सालार औलिया वक्फ लैंड, जिसमें से वक्फ बोर्ड से वक्फ बोर्ड को 50 एकड़ ज़मीन पे जो कब्ज़े हो गए थे उसका सुप्रीम कोर्ट से चेयरमैन मोहम्मद सलीम ने आर्डर लेकर आया, बहुत बड़े वकील को खड़ा करके। मैं उसके लिए भी उनको मुबारकबाद देता हूँ कि बड़ी कीमती ज़मीन 50 एकड़ वक्फ लैंड के लिए आपने जिद्दोजहद की, अच्छा काम किया, अब मैं उसकी तारीफ़ करता हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। गुडाला बेगम पेट, जहाँ पे बहुत से कब्ज़े हो गए, हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया और वक्फ बोर्ड को पावर दिया कि वहाँ के रजिस्ट्रीज कैंसिल करो। उसकी भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ वक्फ बोर्ड को कि चेयरमैन वक्फ बोर्ड की ज़ाती दिलचस्पी से जो है गुडाला बेगम पेट की वक्फ ज़मीन के ऊपर भी काम हुआ है। यही से ही काम कीजिए और हमको तारीफ़ करने का मौका दीजिए कि हम भी तारीफ़ करें आपके कि आप अच्छा काम कर रहे हैं। Go ahead, keep it up जनाब मोहम्मद सलीम साहब।
और 300 रजिस्ट्रेशन 300 रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन के लिए वक्फ बोर्ड की ज़मीन के ऊपर जो रजिस्ट्रेशन हो गए थे 300 रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए एक जियो इश्यू हुआ, जिसमें से 100 रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गए। अभी 200 रजिस्ट्रेशन कैंसिल होने का है, उसके लिए भी मैं वक्फ बोर्ड को अप्रिशिएट करता हूँ। सात मसाजिद को, गैर आबाद मसाजिद को आबाद किया, वहाँ जाके खुद नमाज पढ़ाए मोहम्मद सलीम साहब, बहुत अच्छा काम करे। और जो बचे हुए मसाजिद है उन मसाजिद के लिए भी निकली है आप। और जितने भी पुराने कुतुब शाही दौर के, आलमगीरी दौर के जो मसाजिद हैं, आसिफ जाही दौर के, उन मसाजिद को उन मसाजिद को जो है आबाद कीजिए और वक्फ ज़मीनों की हिफाजत कीजिए। उन्होंने बातों में एक बात मुझे बताई ख़ास तौर से कि सलीम भाई, मैं जो है हिंदुस्तान का वाहिद वक्फ बोर्ड का चेयरमैन हूँ जो चार लाख रुपए तनख्वाह और दीगर अलाउंस नहीं लेता। यहाँ तक कि ऑफिस में जो लोग आते हैं उनको चाय, बिस्किट या तवाज़ो करने के जो पैसे होते हैं वो पैसे भी मैं अपनी जेब से खर्च करता हूँ। कोई हिंदुस्तान का कोई चेयरमैन ऐसा नहीं करता होगा। मैंने कहा बिल्कुल सलीम साहब, ये बात तो मुसद्दका है कि आप वक्फ बोर्ड के पैसे नहीं लेते, अल्लाह ने आपको दिया है, इस बात से कोई इनकार नहीं है। हमने कभी नहीं कहा कि आप वक्फ बोर्ड के अंदर खुर्द बुर्द करते हैं, खा जाते हैं, या वक्फ लैंड के अंदर आपका कहीं पे आपका जो इन्वॉल्वमेंट है बेचे खा गए। मोहम्मद।
खबर है शहर की,
खबर है गाँवों की,
खबर है सारी दुनिया की।
7H News
पसंद आए तो Like कीजिए और Subscribe करना ना भूलें।
Share कीजिए।
7H News.